हाँ जी, इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि अगर आप अपने YouTube पे कोई शो या कोई वेब सीरीज़ स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपको किन पॉइंट्स को ध्यान में रखना चाहिए जिससे कि आपके वेब सीरीज़ पे अच्छी इंगेजमेंट बने रहे, अच्छे व्यूज़ आए और आपका चैनल ग्रो होता रहे। तो जो सबसे पहला पॉइंट है वो है शेयरेबिलिटी। आप जब भी कंटेंट बना रहे हो आपको इस बात का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए कि आपका कंटेंट शेयरेबल होना चाहिए। एक टाइप का कंटेंट होता है कि लोग देखते हैं, इंजॉय करते हैं, बट उसे शेयर करना पसंद नहीं करते हैं। और दूसरा टाइप का कंटेंट होता है कि लोग कंटेंट देखते हैं, इंजॉय करते हैं और एक मोमेंट पे वो शेयर भी करना चाहते हैं। उसमें कुछ ना कुछ ऐसी क्लिकेबल चीज़ें होती हैं जो अपने आप से रिलेट करते हैं और दूसरों के साथ उसे शेयर भी करना पसंद करते हैं। तो जब भी आप कोई शो क्रिएट कर रहे हो या कोई वेब सीरीज़ क्रिएट कर रहे हो तो इस बात का ज़रूर ध्यान में रखना चाहिए और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने इस पार्ट को पहले नंबर पे रखा है। सेकंड पॉइंट है कन्वर्सेशन। देखो, आपके कंटेंट में प्रॉपर कन्वर्सेशन होनी चाहिए। कन्वर्सेशन से मेरा मतलब ये है कि आपके कंटेंट की प्रॉपर चर्चा होनी चाहिए, लोग उसे रिलेट कर सकें। और इसे और अच्छे से इम्प्रूव करने के लिए अपनी कन्वर्सेशन, एक तो आपका जो करेक्टर प्ले है वो तो बेटर होना ही होना चाहिए। इसको एक एग्जाम्पल से समझो, जैसे यूपीएससी एस्पिरेंट अभी आई थी TVF YouTube channel पर, तो उसमें देखो कि कई ऐसे कैरेक्टर थे जो लोग रिलेट कर रहे थे और लोग उसकी चर्चा कर रहे थे बिहाइंड the scene. तो आपके शो या आपकी वेब सीरीज़ में भी ऐसे कैरेक्टर होने चाहिए जिसकी चर्चा होनी चाहिए। और इसे और स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए आप BTS का इस्तेमाल कर सकते हो, यानी बिहाइंड the scene का इस्तेमाल कर सकते हो दूसरे चैनल पे, जो कि लोग रियलिटी देखते हैं कि आपका वीडियो कैसा शूट हो रहा है, उस स्टोरी के पीछे क्या रीज़न था, ये सारी चीज़ें देखने में मज़ा आता है। और इसे और अच्छे से इंप्रूव करने के लिए आप किसी पार्टिकुलर एपिसोड पे पॉडकास्ट कर सकते हो वीकली वाइज, जिससे कि लोग रिलेट कर सकें, जिससे कि लोगों को और इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो कन्वर्सेशन भी इंपॉर्टेंट होता है किसी भी शो को चलने के लिए। थर्ड पॉइंट है इंटरैक्टिविटी। आपको हमेशा इंटरैक्टिव वीडियो कंटेंट पे फोकस करना चाहिए और इंटरैक्टिव वीडियोस बनाने के लिए आप चैलेंजिंग वीडियो क्रिएट कर सकते हो। इसके साथ साथ अपने म्यूजिक और एडिटिंग पे फोकस करके भी अपने वीडियोज़ को इंटरैक्टिव बना सकते हो। तो ये पार्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इस पर भी आपको हमेशा फोकस रखना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है कंसिस्टेंसी। देखो, किसी भी क्रिएटर के लाइफ में कंसिस्टेंसी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप कंसिस्टेंसी को फॉलो करोगे तो डेफिनेटली आपका चैनल ग्रो होगा, आपका शो ग्रो होगा, आपकी वेब सीरीज रन करेगी। आपका एक अपलोडिंग शेड्यूल फिक्स रहता है, उसे ज़रूर स्ट्रिक्टली आप फॉलो करो। ऐसा नहीं कि आपका शेड्यूल सेट है कि आपको वीक्स में एक शो निकालना है तो वो शो निकलना ही निकलना चाहिए। मैं कई ऐसे क्रिएटर को जानता हूँ जो बहुत अच्छे मुकाम पे हैं, बट वो कंसिस्टेंसी में ना होने के कारण उनका वीडियो किसी रीज़न की वजह से डिले हो जाता है, जिसकी वजह से उनकी ऑडियंस टूट जाती है, यानी उनकी ऑडियंस उनके चैनल पर नहीं आती है। तो कोई भी चीज़ है अगर वो लंबे टाइम के लिए ब्रेक हो जाती है तो लोग उसे रिकॉल नहीं करते हैं, कोई ना कोई दूसरी चीज़ से उसे रिप्लेस कर देते हैं। तो आपको कंसिस्टेंसी में रहना है। एंड लास्ट पॉइंट है टारगेटिंग। देखो, आपकी एक कोर ऑडियंस होती है, आपको हमेशा उसको ध्यान में रखते हुए अपने शो को क्रिएट करना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप चारों तरफ की ऑडियंस को अपने शो पे लाना चाहते हो।
ये आपका सेकेंडरी चीज़ हो सकता है कि ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस आपके शो को देखे, आपकी वेब सीरीज़ को देखे, बट जो आपकी कोर ऑडियंस है अगर आप उसे टारगेट करोगे तो डेफिनेटली ज़्यादा चांसेस रहेंगे कि आपकी वायरेबिलिटी भी अच्छी रहेगी और आपके कंटेंट पे अच्छी इंगेजमेंट भी बनी रहेगी, लोग अच्छा देखना पसंद भी करेंगे। अगर आपकी कोर ऑडियंस ही आपकी वीडियो को नहीं देखना पसंद करेगी तो बाहर के लोग देखेंगे तो उससे भी आपको ज़्यादा कुछ फ़ायदा होने वाला नहीं है। तो इसलिए टारगेटिंग ऑडियंस को ज़रूर फोकस करो अपने शो में, अपने कंटेंट में। टारगेटिंग ऑडियंस को फोकस करने से आपकी सस्टेनेबिलिटी भी बनी रहती है। और बाकी सारी चीज़ें तो इंपॉर्टेंट होती हैं कि जैसे कि आपका वीडियोस प्रॉपर ऑप्टिमाइज होना चाहिए ताकि उसकी रैंकिंग बेटर हो सके। I hope आपको ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। अगर आपका वीडियो से रिलेटेड कोई सुझाव या आप किसी नए टॉपिक पे वीडियो चाहते हो तो नीचे कमेंट करिएगा, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई करूँगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे हमारे वीडियो का लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो स्माइल करो, शेयर करो।